हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल स्वामी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे Chemical Engineer Guru चैनल में। आज मैं बात करने वाला हूं salary, average salary of chemical engineer. अगर आप Chemical Engineer करते हैं या बनने की सोच रहे हैं या बनना चाहते हैं तो आपके दिमाग में पहली बात ये होगी कि एवरेज सैलरी क्या हो सकती है और क्या होगी और कितना मैक्सिमम आपकी सैलरी जा सकती है। बात करें तो मिनिमम सैलरी, मिनिमम अगर आप सैलरी की बात करें तो 1.8 लाख पंद्रह हज़ार अगर माने सैलरी पर मंथ के अनुसार तो पंद्रह हज़ार रुपया मिनिमम आपको सैलरी मिलेगी ही मिलेगी अगर आप Chemical Engineer करते हैं, किसी भी इंडस्ट्री में ज्वाइन करते हैं। और मैक्सिमम सैलरी आपके कंपनी पे डिपेंड करती है, आपके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करती है। तो मैक्सिमम सैलरी अगर आप अपर पोस्ट पे जाते हैं तो पंद्रह लाख से बीस लाख, पच्चीस लाख एज पर आप as per your experience and company profile, company क्या है उस पर भी डिपेंड करती है। अभी आप मान के चलिए, आप जैसे फ्रेशर Chemical Engineer है, आपने कॉलेज से जस्ट पास आउट हुआ, पास आउट होने के बाद अगर कॉलेज कैंपस आपकी होती है, अगर अच्छी कंपनी आती है तो आपको मिनिमम फाइव लाख सीटीसी पर ईयर आपको मिलेगी मिलेगी। अगर रिलायंस जैसी कंपनी आती है वो तो उसमें आपको कम से कम रिलायंस आठ लाख से नौ लाख रुपया सीटीसी, नौ लाख रुपया, जहां मैं रिलायंस में मैंने काम किया वहाँ नौ लाख सीटीसी थी। अब बात करते हैं कि अगर आपको कैंपस नहीं होता है, अगर आप किसी कंपनी में वॉक इन इंटरव्यू जाते हैं तो दो तरह से वहाँ इंटरव्यू होता है। एक तो पहला इंटरव्यू होता है, उसकी जो सैलरी होती है, जैसे मेरे कंपनी में है या बहुत सारी कंपनी में पंद्रह हज़ार रुपया मिनिमम आपको सैलरी Chemical Engineer को मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद आ, अगर अच्छी कंपनी आपको अगर मिलती है तो साढ़े तीन से चार लाख रुपए आपको सीटीसी स्टार्टिंग में सीटीसी आपको मिलेगा। तो मिनिमम आप समझ लीजिए पंद्रह हज़ार से लेके पच्चीस तीस हज़ार रुपया तक आपको सैलरी, एवरेज सैलरी स्टार्टिंग में आपको मिलेगी ही मिलेगी। आप जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, एक साल, दो साल, तीन साल आप कंपनी स्विच करते हैं या तो फिर उस कंपनी में रहते हैं तो ten percent, eight percent, nine percent आपका ग्रोथ होता है, तो आपका हर साल आपका ग्रोथ होता रहेगा। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा आपका सैलरी भी उसी तरह बढ़ता रहेगा। अब मैं बात अपनी करता हूँ, अब बात मैं अपनी करता हूँ कि मेरी स्टार्टिंग कैसी हुई। मेरी पहली कंपनी लुपिन थी, जहाँ मेरा पहला सीटीसी था 1.5 लाख, 2012 की बात कर रहा हूँ। लेकिन अभी जो कंपनी है, अच्छी कंपनी रहती है, वो आपको एटलीस्ट तीन लाख से साढ़े तीन लाख देती ही है, देती है। अच्छी कंपनी है, अगर कंपनी एम्प्लॉय पर अगर आप ज्वाइन करते हैं तो। दूसरा होता है अप्रेंटिस, जैसे आप ट्रेनी के रूप में ज्वाइन किए एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पे, तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिनिमम आपको मिलेगी मिलेगी Chemical Engineer को। अगर आप परमानेंट एम्प्लॉय हैं तो आपकी सैलरी हाई रहेगी, साढ़े तीन लाख भी हो सकती है, पाँच लाख भी हो सकती है, डिपेंड करता है वो कंपनी के ऊपर। ठीक है, जैसे एस आर एफ है वो साढ़े तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, जी एफ एल है वो साढ़े तीन लाख से ऊपर ही सी टी सी फ्रेशर को देती है। जब मैंने ज्वाइन किया था, अभी भी तीन से पाँच लाख के बीच ही फ्रेशर का सी टी सी होता है। ठीक है, अब जैसे जैसे मेरा एक्सपीरियंस हुआ तो हर कंपनी में तीन से लेके दस परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट इंक्रीमेंट आता है एवरी ईयर, तो उससे आपकी सैलरी बढ़ते जाएगी।
या तो आप कंपनी चेंज करते हैं तो आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। और एक जो Chemical Engineer की सैलरी है ना, वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके कॉलेज पर भी। आप किस कॉलेज, किस कंपनी में ज्वाइन कर रहे हैं। अगर अच्छी कॉलेज से आप पास आउट हो रहे हैं तो कॉलेज कैंपस होगा तो आपको अच्छी कंपनी आपको हायर करेगी, तो नो डाउट आपकी सैलरी अच्छी ही मिलेगी। पाँच से दस लाख बारह लाख भी हो सकती है अच्छी कंपनी अगर हायर करती है तो। दूसरा कॉलेज, अगर कॉलेज अच्छा है तो आपको टेक्निकल नॉलेज अच्छा होगा तो आप किसी भी अगर कंपनी में इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। ये बात हो गई प्राइवेट सेक्टर की। अब बात कर सकते हैं Chemical Engineer. जो Chemical Engineer हैं, अगर आपको ज़्यादा सैलरी चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि हमें ज़्यादा सैलरी चाहिए तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए कि आप गेट का प्रिपरेशन करें, गवर्नमेंट सेक्टर में ट्राई करें। जैसे गेल है, सेल है, भेल है, ओएनजीसी है, भारत पेट्रोलियम है, इंडियन ऑयल है। अगर इस फील्ड में अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आपको गेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। गेट में जैसे मैंने एक लड़के से मुलाकात की जो यहाँ भरूच में गेल में काम कर रहा है, उसने गेट क्वालिफाई किया, उसका ढाई सौ रैंक था, आज से दो साल पहले की बात बता रहा हूँ, दो सौ पचास के आसपास उसका रैंक था। मैंने उससे पूछा आपकी सैलरी क्या है, तो उसने मुझे अपनी सैलरी अठारह लाख पर ईयर बताया, मतलब अठारह लाख का सीटीसी उसको मिला है। आप बात कर सकते हैं अठारह लाख रुपया as a fresher GAIL government sector दे रही है, और प्राइवेट सेक्टर तो यहाँ बारह साल एक्सपीरियंस होने पर भी अठारह लाख का सीटीसी नहीं होता। यही डिफरेंस है गवर्नमेंट और प्राइवेट में। लेकिन यही बात है कि Chemical Engineering फील्ड में गवर्नमेंट में बहुत कम Opportunity है, लेकिन नो डाउट प्राइवेट सेक्टर में Chemical Engineer के लिए बहुत सारी Opportunity है, lots of opportunity in India. खासकर गुजरात में इंडस्ट्रियल जोन है जहां पर Chemical Engineer के लिए बहुत सारी नई नई इंडस्ट्री आ रही है, आपको इजीली जॉब मिल जाएगा यहाँ पर। तो आप सैलरी की बात कर रहे हैं तो आप सैलरी आप मान के चलिए जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, एक्सपीरियंस बढ़ते बढ़ते आपका, जैसे मैंने पहली कंपनी में वन पॉइंट फाइव लाख पे ज्वाइन किया, उसके बाद कंपनी चेंज किया तो मेरा सीटीसी ढाई लाख के आसपास हुआ। मतलब जैसे जैसे आप कंपनी चेंज किए तो वैसे वैसे थर्टी परसेंट कोई भी कंपनी अगर आप चेंज करते हैं तो आपको मिनिमम ट्वेंटी फाइव से लेके thirty percent, maximum thirty five percent, forty percent भी आपको इंक्रीमेंट मिल सकता है। हर कंपनी का अपना अलग-अलग रिक्वायरमेंट रहता है कि मैं इस लेवल पे इतना सैलरी प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो जैसे जैसे मेरा एक्सपीरियंस बढ़ता गया वैसे वैसे मेरा सैलरी बढ़ता गया। हाँ, अगर आप एक ही कंपनी में ज़्यादा टाइम तक अगर आप रह जाते हैं तो आपका ग्रोथ रुक जाता है। जैसे मैंने खुद का एक्सपीरियंस बताता हूँ, जैसे मैंने लास्ट प्रीवियस कंपनी में पाँच साल, पाँच साल स्पेंड किया तो वहाँ ग्रोथ बहुत कम था, वहाँ तीन परसेंट चार परसेंट ही ग्रोथ था, जिसकी वजह से मेरी सैलरी वहाँ ज़्यादा नहीं बढ़ी। फिर मैंने कंपनी चेंज किया तो मेरी सैलरी थोड़ी थर्टी परसेंट जैसा बढ़ी। तो फिर हर कंपनी का अपना अलग अलग नियम रहता है। तो अगर आप अच्छी सैलरी की उम्मीद करते हैं Chemical Engineer फील्ड में तो आपको प्रोडक्शन लाइन है, प्रोजेक्ट लाइन है, हर लाइन में अलग अलग आपको Opportunity हमेशा अवेलेबल है और आप ज्वाइन कर सकते हैं, ले सकते हैं Chemical Engineer. अब बात करते हैं कि अगर इंडिया से बाहर सैलरी क्या होगी Chemical Engineer की। जैसे इंडिया में आप कितना भी काम कर लो, कितना भी एक्सपीरियंस हो जाए, पंद्रह साल बीस साल, तो आपकी मैक्सिमम सैलरी बीस लाख पच्चीस लाख, अगर बहुत बड़े पोस्ट पर बड़ी कंपनी में है तो पच्चीस लाख तीस लाख तक जा सकती है, मतलब दो लाख ढाई लाख रुपया महीना मैक्सिमम जा सकती है। वो आपको बीस साल पच्चीस साल का एक्सपीरियंस होने के बाद, उससे पहले नहीं। जैसे हमारे एक सर है दीपक फिनोलिक्स में, वो बहुत बड़े पोस्ट पर है, उनका सैलरी में भी हो सकता है तीस लाख पैंतीस लाख होगा। तो इंडिया में Chemical Engineer का सैलरी का ग्रोथ धीरे धीरे होता है, आईटी की तरह बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता है। और आपको बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में ही ढाई लाख तीन लाख रुपया अगर आपको सैलरी चाहिए तो आपको abroad Dubai, Qatar, America America, Russia, Germany की तरफ आपको हायर स्टडी के लिए मूव करना पड़ेगा, या तो आपको कहीं से अच्छी Opportunity मिलती है तो आप वहाँ जा सकते हैं। जैसे मेरा अगर रिलायंस वाले को बाहर में दुबई कतर में बहुत सारी कंपनी है, सेल है, सेल में Opportunity मिलती है, वहाँ कतार पेट्रोलियम है, तो वहाँ पर स्टार्टिंग सैलरी मेरा भी ड्रीम था कि मैं भी बाहर के लिए ट्राई करूँ, इसके लिए मैं रिलायंस गया था, लेकिन नहीं Opportunity मिल पाया। पाँच साल में रिलायंस में रहा, लेकिन सबका किस्मत नहीं होता है कि बाहर का Opportunity मिले। हाँ, अगर बाहर की Opportunity मिलती है तो आपको नो डाउट दस से बारह साल एक्सपीरियंस माँगता है। सबसे बड़ा सबसे बड़ा ये ये क्या है ना कि बाहर वाली जो कंपनी होती है ना, आपको सैलरी देगी, लेकिन आपका एक्सपीरियंस सेम एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आपको वो कंपनी हायर करेगी। ऐसे आपको हायर नहीं करती है। वो क्यों आपको ले जाएगी तीन लाख रुपये सीटीसी देके? तो बाहर की जो कंपनी होती है, जैसे साउथ अफ्रीका सब में भी बहुत सारी रिफाइनरी आ रही है, रिफाइनरी का बहुत Opportunity है इंडिया से बाहर। इंडिया में तो बहुत कम Opportunity है रिफाइनरी का। इंडिया में रिफाइनरी की बात करें तो आप सबसे बड़ा इंडिया में रिफाइनरी अगर रिलायंस को ही मान सकते हैं। रिलायंस है, नायरा है, एस आर ऑयल जिसका नाम था, हल्दिया पेट्रोकेमिकल है और भटिंडा रिफाइनरी है, यही चार पांच इंडस्ट्री है रिफाइनरी की। नो डाउट उसमें सैलरी आपको अच्छा खासा सैलरी मिल जाता है, लेकिन आपको वहाँ फिर ग्रोथ धीरे धीरे होता है, वहाँ से आप एक्सपीरियंस लेके बाहर के लिए मूव कर सकते हैं। मेरा भी यही ड्रीम था कि मैं पाँच साल रिलायंस में रहूँगा तो बाहर के लिए मूव करूँगा, लेकिन Opportunity नहीं मिली, मेरा किस्मत नहीं था। फिर मैं वापस केमिकल इंडस्ट्री में बैक टू केमिकल इंडस्ट्री आ गया और यहाँ लगा हूँ। फिर Opportunity कहीं मिलेगी तो मैं ट्राई करूँगा। तो सैलरी जो है ना, आप ये आप मान ही लो कि अगर आप Chemical Engineer फील्ड में आना चाहते हो तो सैलरी ग्रोथ थोड़ा धीरे है, लेकिन लॉट्स ऑफ Opportunity, Opportunity बहुत है, क्योंकि आज इंडस्ट्री बहुत सारी बन गई है, जहां हर फील्ड में आप Chemical Engineer की रिक्वायरमेंट पड़ती है। पहले क्या था, Chemical Engineer का उतना रिक्वायरमेंट नहीं था, लेकिन अभी ग्रोथ डेवलपमेंट इतना हो रहा है इंडिया में, तो हर जगह Chemical Engineer की रिक्वायरमेंट पड़ती है और आपको अच्छी खासी सैलरी मिल सकती है। अब कंपनी की बात करें, कौन-कौन अच्छी कंपनी है जो आपको अच्छी सैलरी प्रोवाइड कर सकती है। केमिकल फील्ड में जाइएगा तो एस आर एफ है, दीपक फिनोलिक्स है, जी एफ एल है, फार्मनिक है, बी एस एफ है जी, और गवर्नमेंट में जे एन एफ सी है, ये सब है। लेकिन इसमें गेट के थ्रू या इंटरव्यू निकलता है, उसमें आपको हो सकता है। तो और सैलरी क्या हो सकता है, जितना मुझे पता था मैंने आपको बताया। आप ये मान ही लो कि आप अगर Chemical Engineer हैं तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको मिनिमम मिलेगा। अच्छी कंपनी मिलती है तो बेटर Opportunity आपको मिलेगी। जैसे जैसे आपका ग्रोथ होगा, एक्सपीरियंस होगा, तो आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। ठीक है, ये बेसिक था सैलरी के बारे में, कंपनी पे भी डिपेंड करती है। फिर भी आपको कोई डाउट है अगर इसमें सैलरी के रिगार्डिंग, तो आप हमारे इस वीडियो के नीचे जाके कमेंट करके बता सकते हैं। जितना मुझे पता होगा मैं बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए। हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।